नमस्कार, हिन्दुस्तान न्यूज़ डेलि में आप सभी का स्वागत है। क्या दिल्ली में कम्युनिटी ट्रांसमिशन शुरू हो गया है? एक गली के 38 लोग कोरोना पॉजिटिव निकले। South East district के Tughlaqabad extension में एक ही गली के 38 लोगों में कोरोना से संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। रविवार को जांच रिपोर्ट में हुए खुलासे के बाद से ये सवाल उठ रहा है कि क्या दिल्ली में कोरोना के Stage 3 में आ गई है। दरअसल Tughlaqabad extension की गली नंबर 26 में कुछ दिन पहले तीन लोगों में कोरोना से संक्रमित होने की पुष्टि हुई थी, जिसके बाद गली में रहने वाले तिरानवे लोगों के सैंपल जांच के लिए भेजे गए थे। रविवार को आई इनकी जांच रिपोर्ट में 35 लोगों में कोरोना पॉजिटिव पाया गया है, जिसके बाद सरकार ने इस इलाके को हॉटस्पॉट घोषित कर दिया था और पूरे इलाके को सील कर दिया गया है। कोरोना के इतने बड़े हॉटस्पॉट का खुलासा होते ही सरकार अब उन सभी को किसी दूसरे जगह शिफ्ट करने की तैयारी में है। सरकार और पुलिस को लगता है कि लोग लॉकडाउन का पालन नहीं कर रहे हैं और गलियों में खुलेआम घूम रहे हैं। इससे पहले जहांगीरपुरी में भी इकतीस लोग कोरोना पॉजिटिव निकले हैं। प्रेस वार्ता में दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल ने लॉकडाउन में भी घरों से बाहर घूम रहे लोगों के कारण चिंता जाहिर की थी और उनसे घरों में रहने की अपील की थी। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने रविवार को कहा कि दिल्ली सरकार ने तय किया है कि वह जारी लॉकडाउन में राहत नहीं देगी, क्योंकि फिलहाल राष्ट्रीय राजधानी में कोरोना वायरस संक्रमण का प्रसार थमा नहीं है। उन्होंने कहा कि यह निर्णय लोगों का जीवन बचाने के उद्देश्य से किया गया है। केजरीवाल ने कहा कि जारी लॉकडाउन की वजह से अनेक लोग दिक्कतों का सामना कर रहे हैं। हम भी इसमें राहत देना चाहते हैं, जो कि आसान काम है, लेकिन लेकिन अगर हम छूट देते हैं और अगर अस्पतालों में आईसीयू, वेंटिलेटर, ऑक्सीजन की कमी होती है तथा लोगों की जान जाने लगती है तो हम खुद को माफ नहीं कर सकेंगे, इसलिए बंद में राहत नहीं देने का आज फैसला किया गया। केजरीवाल ने कहा कि वायरस ने तेजी से फैलना शुरू कर दिया है, इसके नियंत्रण क्षेत्रों की संख्या बढ़, बढ़ा दी गई है। हालांकि उन्होंने आश्वस्त किया है कि दिल्ली में ग्यारह जिले संक्रमण से अत्यधिक प्रभावित है और केंद्र सरकार के संशोधित दिशा निर्देश के मुताबिक राहत नहीं दी जा सकती। उन्होंने ये भी कहा कि ऐसे ऐसे कई मामले सामने आए हैं जहां उन लोगों में कोविड नाइन्टीन की पुष्टि हुई है जिनमें लक्षण नजर नहीं आ रहे थे। वहीं दिल्ली सरकार ने घातक विषाणु के प्रसार को रोकने के लिए छिहत्तर इलाकों को नियंत्रण क्षेत्र घोषित किया है। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने पिछले महीने निजामुद्दीन में तबलीगी जमात के कार्यक्रम और विभिन्न देशों से बड़ी संख्या में यात्रियों को या, यात्रियों के यहां आने को वायरस के प्रसार का कारण बताया। उन्होंने कहा कि दिल्ली इन दिनों मुश्किल जंग लड़ रही है। देश की राष्ट्रीय राजधानी होने के कारण विभिन्न देशों से बड़ी संख्या में लोग यहां आए। दिल्ली को अन्य देशों से आने वाले अधिकतर यात्रियों का दंश झेलना पड़ा। दिल्ली को मकसद मरकज में हुए कार्यक्रम का भी हर्जाना भुगताना पड़ा रहा, पड़ रहा, पड़ा है। इस खबर में बस इतना ही। ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।